सुदाकर तसवीरों में हम देख पा रहे हैं क्या प्रधार मंत्री पालम हवाइ अड़ी पर पहुँच चुके हैं सुदाकर आपको यहां पे रोक रहा हूँ तो आप यह सीधी तस्वीरे देख रहे हैं प्रधार मंत्री का वाहन पहुच गया है एर फोस टेक्निकल एरिया जो पालम का है और यहां पे विशेश विमान से पुद्धान मंत्री जापान की दो दिवस्य यात्रा पर रवाना होंगे जस तरह से हम जानते हैं कि यात्रा काई माइनों में इसलिए खास है क्योंकि ना सिर्फ दूपेक्श सम्मंधों के लिहाद से बलकि कौाट की ये दूसरी सिर्फ दूसरी ऐसी बैठा कोगी जो इन परसन होगी यानि जो तमाम चारों देशों के जो नित्रत्व करता हैं वो आ और प्रधार मंत्री विबान पर सवार होते हुए अपनी दो दिवस्य यात्रा जापान की जो यात्रा है उसके लिए रवादा हो रहे हैं प्रधार मंत्री और कौाट की बैठा के इस दौरान होगी और जापान के प्रधार मंत्री के साथ भी उनके दूपक्षिय बारता होगी और हम जानते हैं कि प्रधार मंत्री काफी कम समय में काफी ज़्यादा बैटकों में भागेदारी करत हैं तो ये भी इस समय कहा जा रहा है कि 40 घंटे के दौरान प्रधार मंत्री 23 बैटकों में शामिल होंगे और बड़ी बात यह है कि इस दौरान अमेरिकी वश्ट्रपती और स्ट्रेलिया के नब निर्बाचित प्रधार मंत्री अंथनी अलबनीज और उनके जापानी संकक्ष होमियों के शिदा उनके साथ भी मलाकात होगी और यह आप ध्यान रखे यह बैठक ऐसे समय में कौाड की होगी जब हम जानते हैं यूकरीन संकट और पूरे वैश्वी कस्तार पे एक आपूरती शुखला का मसला सामने निकल कर आ रहा है तो प्रधार मंत्री रवाना हो गए है जापान की यात्रा की और और अपने समवा जाता सुधाकर का भी धन्यवात करेंगे बहुत बहुत सुधाकर इस पूरी बाचीत में शामिल होने के लिए तो अब देख रहे हैं प्रधार मंत्री रवाना हो चुके हैं और न्यूज न